Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं chilli chicken. आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपने इसे एक बार बना लिया ना तो रेस्टोरेंट का टेस्ट आपको घर पे ही मिल जाएगा। और आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि मैं शॉर्ट लेंथ में ही वीडियो को एक्सप्लेन करती हूँ। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें। और चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक अंडा लिया है, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार डालें और दो चम्मच मैदा और तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि हमें इसे थोड़ा सा गाढ़ा पेस्ट बनाकर रेडी करना है। आप देख सकते हो ये मिक्सचर रेडी है। अब इसमें हम चिकन डालेंगे। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। अब इसमें एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली डाल दें। आप बोनलेस चिकन की जगह पे विद बोन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे कम से कम 20 मिनट के लिए मैरिनेट करके रख दें। 20 मिनट कंप्लीट हो चुका है और तेल को हम मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से गर्म करेंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब चिकन को हम इसमें डालकर फ्राई कर लेंगे। चिकन को हमें मीडियम फ्लेम में दोनों साइड गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। एक साइड मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद इसे आप पलट दें और दूसरे साइड भी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। लगभग छः से सात मिनट फ्राई करने के बाद चिकन हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इसे हम निकाल लेते हैं। अब हम इसका ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक पैन को अच्छी तरह से गर्म करें और उसमें तेल डाल दें। मैंने यहाँ पे तीन चम्मच के लगभग तेल लिया है। अब बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ लहसुन, हरी मिर्च हरी मिर्च का अमाउंट आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम प्याज के क्यूब्स डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा शिमला मिर्च डालेंगे। ध्यान रखें, जब प्याज और शिमला मिर्च डाल रहे हो तो फ्लेम आपका मीडियम हाई में होना चाहिए ताकि प्याज और शिमला मिर्च जल्दी सॉफ्ट ना हो। और इसे दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद हम यहाँ पे दो चम्मच टमाटो केचप, एक चम्मच रेड चिल्ली सॉस, आप ग्रीन चिल्ली सॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक चम्मच डार्क सोया सॉस, आधा चम्मच vinegar डालकर इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लें और कुछ सेकंड के लिए पकने दें। अब इसमें हम वन फोर्थ चम्मच पानी डालेंगे। अगर आपको ग्रेवी गाढ़ी चाहिए तो आप पानी के साथ आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर मिक्स करके डालें, जिससे आपकी ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाला है। अब ग्रेवी में चिकन के पीसेस डाल दें जो हमने फ्राई करके रखा था और इसे हाई फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए सॉस के साथ कवर करके पकने दें। लगभग तीन मिनट कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हो हमारा chilli chicken बनकर रेडी है। अब इसका आप फ्लेम बंद कर दें और ऊपर से हरा प्याज डाल दें।
Chilli chicken बनकर रेडी है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you for watching.